और इस भी संसर्थ की सुरक्षा में सेंध लगाने वाले सभी आरोपियों से पुलिस के रास्तर के पूस्ताच अब बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ रही है बड़ी खवर यह है कि तीन जगाओं पर दिल्ली पुलिस इस मामले की चानबीन करने के लिए पहुँच गई है हर्याना की जीन्द में दिल्ली स्पेशल टीम एक आरोपी नीलम के घर पर पहुँची है और वहाँ पर मौजूद लोगों से पूछताच की गई है जबकि एक दूसरी जो टीम है तो लखनव में आरोपी सागर शर्मा के घर पहुची है और उसके परिवार वालों से पूछताच की गई है दिल्ली पुलिस की एक और टीम महराश्टर के लातूर पहुची है जहाँ पुलिस के अधिकारियों ने आरोपी अमोल शिंदे के घर पर उसके परिवार वालों से पूछताच की है इस दुरान आपको ये भी बता दे कि अमोल शिंदे के घर से कुछ सामान जब्द किया गया उसे लेकर पुलिस की टीम अपने साथ यहाँ पर निकल गई है लेकिन आसपास भी लोगों से पूछताज की गई है उसके बैग्राउंड को खंगाला जा रहा है आखिर वो कैसे लोगों के संपर्क में रहता था कहीं और कोई बड़ा आरोप तो उस पर नहीं है इस सब कुछ भी जरूर इस वक्त जानटा जा रहा होगा और जब पुलिस की टीम घर पहुच रही है तो सिर्फ परिवार वालों से बात नहीं की जा रही है बलकि जो वहाँ पर लोग मौजूद है यानि कि आसपास भी जो है उनसे भी यहाँ पर पता लगाया जा रहा है 13 दिसंबर की आपको याद होगा जब संसत की सुरक्षा में सेंध लगाई गई और उन सभी आरोपी उसे अब लगातार पूश्ताच की जा रही है और इसी पूश्ताच की आधार पर दिल्ली पूलिस की स्पेशल टीम एक आरोपी नीलम के घर पर पहुची और वहाँ पर मौजूद लो की गई है जो पूलिस अपने साथ लेकर चली गई और उसी के आधार पर अपनी इंवेस्टिगेशन को आगे बढ़ाया जा रहा है तो ये तीन तस्वीरे बताती हुए कि दिल्ली पूलिस की स्पेशल टीम कैसे अलग-अलग राज्यों में पहुच रही है हाला कि आपको ये भी बताते चलें कि यहाँ पर भी उनसे पूश्टाज तो हो ही रही है लेकिन उनके घर भी जाया जा रहा है आसपस की चीजों को भी खंगाला जा रहा है जिससे की और कोई ऐसी जानकारी जो आरोपी खुद अगर नहीं बता रहे हो तो पुलिस उस तक कैसे पहुच जाए यह सब कुछ इस वक चुकी टेरन एंगल से भी इस पूरे मामले की जान जारी है उनको फंडिंग कैसे हो रही थी सब कुछ इस वक जान चा जा रहा है और इस बीच आपको बताएं कि जिन तीनों आरोपियों के घर दिल्ली पुलिस पहुची है उन पर आरोप आखिर क्या क्या लगे हैं अब आपको विस्तार से बताते हैं ग्राफिक्स के जरीए देखे सबसे पहले आप जानिए सागर शर्मा जिसका अगर लखनों में है संसत के अंदर कलर स्प्रे लेकर जो पहुचा था अपने जूते में चिपा कर वो यही आरोपी है निलम जो संसत के बाहर रंगीन धुआ उड़ाकर प्रदर्शन कर रही थी इसका आरोप लगा था संसत के बाहर से गिरफ्कार किया गया यह वही निलम है इसके अलावा अमोल शिंदे जो लातूर का रहने वाला यानि की महराश्टर का संसत के बाहर रंगीन धुआ उड़ाकर प्रदर्शन अगर किसी ने किया तो वो अमोल शिंदे था वो भी अप पोलिस की गिरफ्त में हाला की आ चुका है लेकिन इसको लेकर भी डिटेल जारी है यह बड़ा आरोप है जो अमोल शिंदे और इन तमाम जो आरोपी उन पर लगाया गया है और इस वक्त की एक और बहुत वड़ी ख़वर आपको बता दे पाकिस्तान में लश्कर का आतंगवादी हाविबुल्ला और भोला खान और खान बाबा मारा गया है हाविबुल्ला को खैबर पक्तूनकवा के टंग शहर में कल शाम गोली मार दी गई थी और इस बार भी किसी अग्याद बंदुगधारी ने हमलावर ने इस आतंगवादी को अपना निशाना बनाया है हाविबुल्ला लशकर के लिए नए लडाकों की भड़ती करता था और उसकी मौत से लशकर चीफ हाफिस सईथ को बड़ा जटका लगा है इस साल पाकिस्तान में लशकर के चार आतंग्यों की हत्या कर दी गई है और जिनने से तीन आतंग्यों की इसी दिसंबर महीने में धेर कर दिये गए है पाकिस्तान के आतंकियों की दिलों में अग्याद बंदुगधारी का इतना खौफ बैट गया है कि सभी आतंकी संग्ठिनों के आकाओं ने अपने प्रभुख आतंकियों को मस्धिदों में नमाज के लिए जाने तक पर रोक लगा दी है और यही नहीं निकाप पार्टी में भी आतंकियों की जाने पर रोक लगा दी गई है ताकि भीड का फायदा उठाकर कोई हमलावर उन्हें निशाना ना बना पाए हलाकि इसके बाद भी पाकिस्तान में आतंकियों के हत्या जारी है फर्मान जारी कर दिया गया कि ना आप बाहर जाएंगे ना मज़ित में नमाज पढ़ने के लिए जाएंगे ना किसी निकाह के कारिक्रम में पहुंचेंगे लेकिन उसके बाद भी आप देखिए अग्याद बंदूगदारी एक के बाद एक निशाना बना रहे हैं और लशकर को खास दौर पर चुकी इससे पहले भी लशकर के ही कई आतंकी मारे जा चुके हैं और अब एक और बड़ी ख़बर निकल कर ये सामने आई है पाकिस्तान में एक और आतंकी की हत्या कर दी गई है और लशकर आतंकी हबिबुला की हत्या की गई है और इस पर क्या जिम्मा थ ये क्या करता था नए आतंकियों की भरती करता था आपको ये भी बता दे लशकर का आतंकियों जो भेर हुआ है तो पाकिस्तान में एक के बाद एक लशकर के आतंकियों को भी टार्गेट किया जा रहा है अब तक लशकर की कई ऐसे आतंकी है जिनकी हत्या हो चुकी है उन्हें निशाना बनाया जा चुका है इसी महीने दिसंबर की अगर मैं बात करूँ तो लशकर का ये तीसरा आतंकी है जो मारा गया है आतंकी हबिबुला, आतंकी रियाज अहमत भी मारे जा चुके हैं और इस साल आतंकी अधनान, आतंकी अकरम की भी मौत कुई थी और उसके पीछे भी आप देखिए जो अग्याद बंदूगदारियें वही होते हैं चाहे जो इनकी आका है वो ये परमान जारी कर दें कि आप बाहर नहीं जाएंगे, आप मस्जिद में नहीं जाएंगे लेकिन उसके बावजूत भी निशाना बनाया जा रहा है और इस ते इस वक्त बहुत जादा खौफ इन में हो गया है आतंकी हबिबुला, आतंकी रियाज एहमद भी इससे पहले मारे गए थे और इसी से जोड़ी हुई एक बड़ी खबर भी आपको लगातार बता रहे हैं इस पर नजर हमारी रहेगी लेकिन आप बात इसकी भी कर लेते हैं कि कैसे संसर सुरक्षा चूक मामले में लगातार जांच परताल को भी आगे बढ़ाया जा रहा है और दो तस्वीरे आपके टीवी स्क्रीन पर जो हम आपको इस वक्त दिखा रहे हैं वो आप देखे कि कैसे उस मामले में लखनओ में सागर शर्मा के घर पर पोलिस पहुची है और जो सीशी टीवी यानि कि जहां से जूता खरीदा गया था दो जूते बकायदा खरीदे गए थे वहां का CCTV फुटेश हंगाला गया है दुकांदार का भयान दर्च किया गया है दुकांदार की तरब से ये बताया गया कि दो लोगों के लिए जूते बनवाये थे आला कि आपको मैं ये भी बता दू कि DVR यहां से लिलिया गया है और उसके बाद अब इस इंवेस्टिकेशन क ये सब कुछ जांचा जा रहा है और खास तौर पर सागर शर्मा जिसने जूते खरीदे थे उस दुकान पर भी पुलिस पहुच गई ये आप दुकानदार को भी सुन रहे थे जिसकी तरफ से ये बताया गया कि कैसे दो लोगों के लिए जूते आपर बनवाये जाते हैं बड़ी ख़बर आपको लगातार बता रहे हैं आमित जादा जानकारी के साथ मेरे साथ पोलाइन पर जुड़ गए अमित का रूप कर लखनायों से और क्या अप्डेेट आपके पास? अब उसके साथ कोई मौजूद था क्या ये कुछ पता जल पाया है इस बारे में बताया जा रहा है कि फिल्हाल जो है उसके साथ एक और स्ट्स महुंचा था तर जाहित और से जर्ली पुलिस की टीम हो सकती है कि उसके भी पुछ ताच करें लेकिन ये हमारे सोर्थ बता रहा ह और जैसे ही आज बिल्ली पुलिस हरकत में आती है या किछी और से पूस्ताच करती है तो जाहिस दर पर इस पर भी इस पर हो जाएगा लेकिन बिल्ली पुलिस लगातार इस कामले में इंवेस्टिगेशन कर रही है इसका क्या इन से कनेक्शन है ये भी इस वक्त जरूर खंगाला जा रहा है जांच की जा रही है इन सब के बीच में संसर सुरक्षा चूक मामले में एक और बहुत बड़ा आप देट जो मिल रहे है वो आपको बता देते हैं इंवेस्टिगेशन जारी है और निउस देट इ महेश कुमावत ने करवाया था और यहीं पार महेश और लड़ित ने मिलकर सभी आरोपियों के मुबाइल पून आक के हवाले कर दिये थे और उस सबूत को रश्ट कर दिया था जो संसर की सुरक्षा सेंध मामले में मास्टर माइन तक पहुँचने का सबसे बड़ा जरिया बन सकता था हाला कि उन फोन को निशान देही पर बरामत कर लिया गया है और फ्रेंसिक टीम को भी भेज दिया गया है और आपने सुरा न्यूज जेडिन इंडिया की टीम वहां पौल गई आने की नागौर के कुचामन सिटी में और ये वही होटेल है जहां पर लले जह ठहरा हुआ था ये जो तस्वीर भी हम आपको लगातार बता रहे हैं दिखा रहे हैं ये उसी होटेल की तस्वीर है जहां पर लले जह रुका हुआ था और उसके साथ महेश कुमावत भी मौजूद था और वहीं पर जो चार मौबाइल फोन थे आरोपियों के उससे नश्ट कर दिया जाता है हाला कि आपको ये भी बता दें कि उन मौबाइल फोन को बरामत कर लिया गया है और इसी खावर पर जारो जानकारी देने के लिए मेरे सयोगी आनंद मेरे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए है आनंद ये बताईए कि फोरंसिक टीम को चुकी मौबाइल फोन को भेज दिया गया था क्या कोई डीटेल ये है कि डेटा को रिकावर कैसे किया जा रहा है या कितनी मुश्किल इसमें हो रही है क्या जानकारी आपके पास देखी अभी करीवन तीन से चार मुबाइल फोन जिनने नस्ट कर दिया गया था उन्हें फोरंसिक जांच के लिए बेजा गया ताकि उनके जो डेटा है उससे वापत हासिल के जा लेकिन ललित का मुबाइल फोन अब तक पुलिस नहीं बारावाद कर पाई है जिसके लिए जो अपनी की थी क्योंकि वहीं पर मुबाइल को नश्ट किया गया था अभी पुलिस के लिए चुनोती है कि जो मुबाइल फोन उसके डाटा रिकावर किया जा लेकिन उसमें काफी मशक्कत पुलिस को अगड़ना पढ़ेगी क्योंकि फोन पुरी तरह से जला दिया गया और यही बज़े है कि पुलिस को शक हो रहा है कि उन फोन में कई गहरे राज शुपए होते संसद के अंदर गुसले की जो पुरी घटना हुए उससे जुड़े हुए आरंद ललित की निशान देही पर जो बाकी फोन ने उन्हें बरामत किया गया है क्या और अगर हाँ तो फिर ललित जाने क्या अपने फोन के बारे में कोई जानकारी नहीं दिये वो पुलिस से च्छिपाता लगातार दिखाई दे रहा है ठीक है आनन्द बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए कोई अपडेट होगा तो एक बाद फिर से आपका रूप करेंगे लेकिन बड़ी खावर अंदर्शुकों को लगातार बता रहे है अब संसत सुरक्षा चूक मामले में जो जान्च परताल है वो आगे बढ़ रही है आपको और भी जादा जो डीटेल इस पूरे मामले से जुड़ी हुई सामने आ रही है वो आपको समझाने की कोशिश करते हैं ये तो देखिए अब आपको जो आरोपी है उन पर आरोप क्या के बाहर रंगीन धुआ उड़ाकर जिसने प्रदर्शन किया था उस आरोपी का नाम नीलम ही है ये भी पुलिस गरफ तुमें है जान्च परताल इसको लेकर भी हो रही है अमोल शिंदे महराज्ट कर रहने वाला है संसत के बाहर रंगीन धुआ उड़ाकर जिसने और बहुत सरे सवाल ऐसे हैं जिनके जवाब मिलना आप भी बाकिया है और इसी को लेकर जो पुलिस है वो आगे बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। ललित की निशान देही पर दिली पुलिस राजस्थान पहुँची और राजस्थान नागौर का कुचामन सिटी जहां पर ये ललित और महेश ठहरे हुए थे इसी की निशान देही पर पुलिस वहाँ पर पहुँच जाती है। ललित ने पहले सभी मुबाइल फोन तोड़ दिये थे उसके बाद जला दिये गए। प्रदर्शन के बाद सभी आरोपियों के मुबाइल लेकर जो भागा था शक्स आरोपी वो यही ललित जा है। और उसने कहा कि पहले उसने मुबाइल फोन को तोड़ दिया और तोड़ने के बाद उसे जला दिया गया। ताकि कोई भी सबूत ऐसा ना रह जाए जो पुलिस तक पहुँच जाए और उसके बाद इस पूरे नेकसिस का भंडा फोड हो सके। लेकिन आपको ये भी बता दूँ कि ललित जा जरूर ये जानकारी तो दे रहा है कि आरोपियों के मुबाइल फोन कहा है लेकिन उसका खुद का मुबाइल फोन कहा है ये अभी तक भी पता नहीं चल पाया है और इसलिए बहुत सारे सवाल ऐसे हैं जिनके जवाब मिलना अ यानि की जो बैग्राउंड है उससे खंगाला जा रहा है जाट परताल इस पूरे मामले की अब बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ रही है इस पेशल पुलिस जो टीम है वो तीन प्रदेशों में जाच कर रही है और वहाँ पर जो भी लोग मिलते जा रहे हैं परिवार वा आरोपी सागर शर्मा की घर पर चानबीन की गई है और परिवार वालों से भी बकायता पूर्स ताच की गई है और सिर्फ इतना ही नहीं है वो सागर शर्मा जहां से जूते बनवाए थे जिस दुकान से जूते बनवाए थे वहाँ पर भी पुलिस की टीम पहुंची है और जो उसका दुकान मालिक है उसके बयान दर्ज किये गए है यानि कि ये तो साफ है कि अब दिल्ली पुलिस जो है जो स्पेशल टीम बनाए गई है वो अलग-अलग राज्यों में जा रही है और इसके अलावा भी जहां से कनेक्शन होने की खबरे मिल रही होगी जहां से भी ल पुलिस की जान जो बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ रही है